Hello student, welcome back to Humanities Adda247. This is Anita Sharma, your history mentor. Student, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारी हिस्ट्री का चैप्टर 5 जिसका नाम है through the eyes of traveller. ठीक है, ये चैप्टर ऑलरेडी स्टार्टेड है। ठीक है, आज जब हम इसमें टॉपिक करने वाले हैं वो टॉपिक का नाम है ibn Battuta and the Rihla. इससे पहले हमने जो टॉपिक किया था अल बरूनी और उनकी बुक किताबुल हिंद के बारे में पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपको लोगों को दी थी, तो जाकर के उसको जरूर जरूर से देखिएगा। इसका हम नेक्स्ट टॉपिक करने वाले हैं आज जिसका नाम है इब्न बतूता और उनकी बुक रिहला। ठीक है, तो सबसे पहले हम इब्न बतूता के बारे में जानेंगे, फिर उनके बाद जानेंगे हम इनकी बुक रिहला के बारे में। ठीक है, जैसे हमने अल बरूनी और किताबुल हिंद को समझा था। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा क्योंकि इस बार आपकी जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होंगे वो आपके इंक्रीज कर दिए 40% से बढ़, बढ़ाकर 50% कर देंगे, इसलिए हर टॉपिक को हर कंसेप्ट को बहुत अच्छे से क्लियर करते हुए चलना है। क्लियर? चलिए तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए इब्न बतूता। तो सबसे पहले हम इब्न बतूता के बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं। तो he was Ibn Battuta was born in Tangier. ठीक है, तो इब्न बतूता कहां पर बॉर्न होते हैं? ठीक है, Ibn Battuta was born in Tangier. अभी तंजियर कहां पर था? ये मोरक्को की एक सिटी थी बच्चे। ठीक है, तंजियर कहां पर था? ये मोरक्को की एक सिटी थी। इनका जन्म तंजियर मोरक्को में होता है और कब होता है? कब होता है? 1304 में। ठीक है, कब होता है? 1304 में। Clear? Into one of the most respectable and the educated family. ठीक है, तो एक बहुत ही एजुकेटेड पढ़ी लिखी फैमिली में और बहुत रिस्पेक्टेबल, जिसकी सोसाइटी में बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट थी, तो उस टाइप की फैमिली में इनका जन्म होता है। अब बच्चे को जिस तरह का माहौल बचपन में ही मिलेगा तो उसका इफेक्ट, उसका प्रभाव जो है उसके करेक्टर पर पड़ता ही पड़ता है। क्लियर है? अब जैसे किसी स्लम एरिया में रहने वाले बच्चे का अगर एनवायरमेंट ही वैसा हुआ तो उस, उसका इफेक्ट वैसा पड़ेगा। ठीक है, तो वो बहुत ही उस तरीके का जो है बड़ा होकर के उसी तरीके के थॉट प्रोसेस जो है वो अपने अंदर उसके चलते रहेंगे। ठीक है, थिंकिंग चलती रहेगी, अब ऐसा ही बन जाएगा। और अगर हम जो बहुत ही एजुकेटेड फैमिली होती है, बहुत ही अच्छी फैमिली होती है, उसमें जो बच्चा होता है तो उसके जो थिंकिंग होती है वो उनके हिसाब से होती है। ठीक है, क्योंकि ये बहुत रिस्पेक्टेबल और बहुत ही एजुकेटेड फैमिली में इनका जन्म हुआ था, इसलिए स्टार्टिंग से ही पढ़ने लिखने का बहुत शौक था इनको। ठीक है, काफी सारी लैंग्वेजेस के ये स्कॉलर थे, काफी सारी लैंग्वेजेस इनको आती थी। ठीक है, और हमेशा ये एक बात पर फोकस किया करते थे कि जितनी हमें बुकिश नॉलेज, ठीक है, अब देखो पढ़े लिखे थे ये, एजुकेटेड थे, चाहते तो हर कंट्री का एक्सपीरियंस बुक से भी तो ले सकते थे ना, हर कंट्री के बारे में जानने के लिए वो बुक से भी तो जान, जान सकते थे पढ़ करके। ठीक है, लेकिन इनका हमेशा ये मानना था इब्न बतूता का कि अगर हम चीजों को बुकिश नॉलेज के बजाय अगर हम चीजों को प्रैक्टिकली करते हैं तो उससे हम ज्यादा सीखते हैं, है ना। और बिल्कुल सही बात कही है उन्होंने। देखो यहां पर क्या बताया गया है, ये समझ में आ गया, he was born in Tangier in city Morocco. तो मोरक्को की एक सिटी थी तंजियर, वहां पर इनका बर्थ होता है कब? 1304 में। ठीक है, the most respectable and educated family.
ibn battuta की बुक जो थी उनका नाम क्या था? रिहला, ठीक है। और इसको भी अरेबिक भाषा में लिखा गया था, जैसे कि आपकी वो थी अल बरूनी की बुक थी कौन सी, किताबुल हिंद, वो भी अरेबिक भाषा में लिखी हुई थी और ये भी अरेबिक भाषा में लिखी हुई है, ठीक है। Ibn Battuta consider experience gain through the travels to be more important source knowledge than book. तो मैंने यही बताया ना कि बुक से ज्यादा नॉलेज आपको प्रैक्टिकली चीजों को जब करोगे तो उससे ज्यादा नॉलेज मिलेगी। ही ट्रेवल डिफरेंट कंट्रीज, वो बहुत सारी कंट्री में गया, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि कितनी सारी कंट्री में उसने विजिट किया या ट्रेवल किया, तो Syria, Iraq, Persia, Yemen, Oman and few trading ports on on the coast of East Africa. तो इतनी सारी कंट्री में ये ट्रेवल कर, करता है, ठीक है। और एट लास्ट क्या होता है, फिर जब आता है ये इंडिया आता है, तो इंडिया कब पहुंचता है, तो इंडिया पहुंचता है ये 1333 में। लेकिन इंडिया कैसे पहुंचा, किस रास्ते से पहुंचा और इंडिया सबसे पहले आकर ये कहां स्टे करता है, वो सारा हम इसमें जानने वाले हैं, ठीक है। तो ibn battuta रीच सिंध, तो सबसे पहले ibn battuta जब इंडिया आता है तो वो सिंध पहुंचता है। कब पहुंचता है बच्चे? 1333 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, ठीक है। By travelling the overland through the Central Asia, ठीक है। अब ये सेंट्रल एशिया से चलकर क्या होता है, दिल्ली आएगा, ठीक है, मतलब इंडिया पहुंचेगा, ठीक है। तो उसके बाद पहले, अब ये सिंध कौन से वाला सिंध है, ये ये पाकिस्तान वाला सिंध है, ठीक है, आज के टाइम में ये पाकिस्तान में है, clear. By travelling the overland through the Central Asia, clear, he was attracted by the, जब ये इंडिया पहुंचता है तो इसने मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, क्योंकि उस टाइम में जो मोहम्मद बिन तुगलक था वो इंडिया पर रूल कर रहा था, तो मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में बहुत कुछ सुना हुआ था, चाहे उसके फुलिशनेस के बारे में सुना हो कि देखो लेदर के कॉइन्स चला दिए जिसमें घरों में घरों में लोगों ने लेदर कॉइन्स बनाने स्टार्ट कर दिए। हालांकि बहुत ही अच्छा राजा था, बहुत ही एजुकेटेड किंग था वो, लेकिन अपनी छोटी मोटी फुलिशनेस की वजह से वो थोड़ा सा लोग उसका मजाक भी उड़ाया करते थे, इसलिए इसको पढ़ा लिखा राजा भी कहा जाता था। किसको? मोहम्मद बिन तुगलक को, ठीक है। तो आ, उसके मतलब वो जो है एक कला परखी था। कौन? कला परखी इन the sense कि वो कला की कद्र किया करता था, ठीक है, वो स्कॉलर्स की कद्र किया करता था, रिस्पेक्ट किया करता था, उनको ऑनर किया करता था। बहुत सारी चीजें, बहुत सारी बातें ibn battuta ने मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सुनी हुई थी, क्लियर। अब उनसे मिलना चाहता था, इसका एक सपना था, इसका एक, इसने एक सोच बनाई हुई थी कि काश कभी मैं ibn battuta इससे मिलूं, मोहम्मद बिन तुगलक से मिलूं, जब मैं मिलूंगा उससे तो सारी चीजें जो है मैं उनसे क्लियर करूंगा, बातचीत करूंगा। तो इस तरीके से जो है एक मेरी दिली तमन्ना है कि मैं मोहम्मद बिन तुगलक से मिलूं। और दूसरी तरफ मोहम्मद बिन तुगलक भी इनसे मिलना चाहता था। जब मोहम्मद बिन तुगलक को पता चला कि ibn battuta जैसा स्कॉलर हमारे इंडिया में आया है और बहुत सारी बातें उनकी सुनी हुई थी। देखो, जब भी किसी राजा के राज्य में कोई आउटसाइडर आता था तो उनके मैसेंजर से राजा को पता चल जाता था कि कोई आउटसाइडर आया है, उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन निकालकर वो जा, जानकारी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन वो राजा को दिया करते थे। अब राजा को जैसे पता चला कि ibn battuta इतना बड़ा स्कॉलर है, ठीक है, इतना बड़ा ट्रैवलर है जो अलग अलग कंट्री में जाकर के आ चुका है, तो बहुत सारी कंट्रीज का एक्सपीरियंस होगा इसके पास कि किस कंट्री में कैसे क्या हो रहा है, ठीक है, तो इनसे जानकारी लेना बहुत जरूरी है। तो इनसे मिलने की इच्छा भी मोहम्मद बिन तुगलक की होती है, ठीक है। तो Muhammad bin Tughlaq the Sultan of Delhi for his generous patron of the arts and the letters, hence he moved for Delhi passing through the Multan and Uch. अब ये इंडिया आता है, सेंट, ये कहां से आता है, मुल्तान और उच को क्रॉस करते हुए ये दिल्ली पहुंचता है, ठीक है। अब ये कहां पर है, ये रहा आपका मुल्तान, ठीक है, उच मुल्तान, और इसको क्रॉस करते हुए कहां पर आता है, ये दिल्ली पहुंच जाता है, ठीक है। कहां पहुंच जाता है, दिल्ली, क्लियर, दिल्ली पहुंच जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि the Sultan was impressed by his scholarship. जब सुल्तान ने इसको एक दो टास्क दिए और उन टास्क में ये पूरा जो है वो अपना टास्क कंप्लीट कर लेता है, तो उसके अकॉर्डिंग जितने भी इसको टास्क दिए गए थे मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, तो वो सारे टास्क को कंप्लीट करता है, बहुत अच्छी तरीके से कंप्लीट कर देता है, ठीक है। अब फिर उसको इसकी स्कॉलरशिप की वजह से, इसकी बुद्धिमानी की वजह से वो क्या करते हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक इसको अपने दरबार में एक काजी की उपाधि देते हैं। काजी कौन होता है बच्चे, जज होता है, ठीक है। अब जज का काम तो आपको पता ही है, ठीक है, जजमेंट करना होता है, क्लियर। तो उस तरह के जजमेंट की जो पोस्ट होती थी वो किसको दे दी गई, ibn battuta को। किसने दी, मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं, Ibn Battuta travel to China. Muhammad bin Tughlaq से ये बहुत इंप्रेस था, ठीक है, और इससे मोहम्मद बिन तुगलक बहुत ज्यादा इंप्रेस था, तो दोनों की बहुत अच्छी मित्रता हो जाती है, फ्रेंडशिप हो जाती है, ठीक है। और अपने हर छोटे बड़े काम में मोहम्मद बिन तुगलक इसको साथ रखता था, ठीक है। अब क्या करना है आगे कि Ibn Battuta travel to China, Ibn Battuta was order. अब मोहम्मद बिन तुगलक ने ibn battuta को ऑर्डर दिया कि तुम जो है वो चाइना जाओ, ठीक है, मेरा मैसेंजर बनके चाइना जाओ और जो मंगोल रूलर्स थे उन तक मेरा मैसेज तुम्हें कन्वे करना है, ठीक है। अब इसको ऑर्डर कब मिलता है, 1342 में, clear, by the Sultan to travel China as a sultan representative to the Mongols ruler, ठीक है। तो मंगोल रूलर के यहाँ वो इसका मोहम्मद बिन तुगलक का मैसेज कन्वे करने के लिए जाता है, लेकिन चाइना कैसा पहुंचता है, देखो एक इससे पहले एक ऐसा ट्रेवलर था जिसने चाइना और इंडिया दोनों को विजिट किया था, उसके बाद दूसरा ये ऐसा ट्रेवलर था जिसने इंडिया के साथ साथ में चाइना को भी विजिट किया, ठीक है। बाकियों ने चाइना नहीं गए थे, लेकिन इनका यहाँ पर एक पॉइंट मेंशन किया गया है कि यही वो सेकंड ट्रेवलर ऐसा था, किसके बाद, किसके बाद, मार्को पोलो के बाद, ठीक है, मार्को पोलो के बाद यही सेकंड ऐसा वो था, ट्रैवलर था जो कि चाइना और इंडिया दोनों को विजिट करता है। फिर बाद में जब इसकी बुक रिहला को और मार्को पोलो की बुक से मैच की जाएगी तब चीजें थोड़ी सी कॉमन होंगी और थोड़ी सी थोड़ी डिफरेंट होंगी, ठीक है। खैर ये बाद में बताऊंगी मैं आपको। तो Ibn Battuta with the new assignment proceeded to the Malabar coast. जो ibn battuta को नई असाइनमेंट दी गई थी, असाइनमेंट मतलब काम जो दिया गया था मैसेज कन्वे करने का, चाइना जाने का, ही proceeded to the Malabar coast through the Central Asia. तो ये क्या करता है, मालाबार कोस्ट से सेंट्रल एशिया की तरफ क्या करता है, ये मूव करता है। And he went to the Maldives, और फिर क्या करता है, मालदीव जाकर वहां पहुंच जाता है। अब मालदीव जाकर के ये वहां से एक शिप में बोर्ड होता है, मतलब वहां से एक शिप पकड़ता है। जैसे हम किसी डेस्टिनेशन पर जाते हैं तो बसेस या फिर आपके, अ, जो ट्रेन्स वगैरह होती हैं तो उनके स्टॉपेज बने होते हैं ना, तो वहां से हम एक जगह की हमारी डेस्टिनेशन खत्म हो जाती है कि ये बस या ये ट्रेन आपकी यहीं तक जाएगी, फिर हम उसकी दूसरी चेंज कर देते हैं, है ना। तो सेम ऐसे ही किया कि he took ship Sumatra and from there another ship to China. फिर वो क्या करता है, he took a ship to Sumatra. फिर जब ये मालदीव पहुंच जाता है तो मालदीव से सुमात्रा के लिए ये क्या पकड़ता है, एक शिप पकड़ता है, एंड फ्रॉम देयर अनदर। और जब ये सुमात्रा पहुंच जाता है फिर दूसरी शिप पकड़ता है चाइना तक जाने के लिए। क्लियर। उसके बाद ship for the Chinese port, और फिर बाद में जब ये, अ, सुमात्रा से फिर दूसरी, अ, मतलब सुमात्रा से एक और वो पकड़ता है, फिर ये चाइना आ पहुंचता है, लेकिन चाइना के कहां किस पोर्ट पर उतरता है ये, Chinese port town, that is उसका नाम क्या था, जायतुन। उस पोर्ट का नाम क्या था, जायतुन, जहां पर शिप, शिप बोर्ड होती है चाइना की, ठीक है, वहां पर ये उतर जाता है। उसके बाद presently known as the Quanzhou. अब इसका नाम पहले जायतुन था, अब इसका नाम क्या होता है, ख्वानजाऊ होता है। यहां से वन मार्क का क्वेश्चन आएगा, जरा ध्यान से देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा इसको अच्छी तरीके से, ठीक है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? तो बढ़ते हैं आगे की तरफ, ठीक है। अब देखो यहां पर ये क्या है, ये रहा आपका सुमात्रा, ठीक है, ये रहा सुमात्रा, क्लियर। और इस तरीके से ये जा, जाते जाते कहां पहुंच जाता है फिर ये चाइना, ठीक है। चाइना कहां पर है, ये रहा आपका, देखो इस तरीके से यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से स्टार्ट होता है, फिर ये सुमात्रा, फिर यहाँ से जाता है, यहाँ से ये, ये स्टेशन पकड़ता है, यहाँ पर बोर्ड होता है, उसके बाद यहाँ जाता है, इस तरीके से ये पहुंच जाता है China, Beijing, clear, China Beijing में पहुंच जाता है, ठीक है। Next, Ibn Battuta and the Indian city. Ibn Battuta जब सिंध पहुंचता है तो ये इंडिया के बारे में इसे बहुत कुछ सुना हुआ था और वाकई में धीरे-धीरे इसको, इसको इंडिया इतना अच्छा लगने लगा कि थोड़ी, थोड़े टाइम वहां पर स्पेंड करने का इसने फैसला किया, ठीक है। डिसीजन लिया कि मैं अब जो है थोड़ा टाइम यहीं पर स्पेंड करूंगा, because he was very impressed by the Indian culture, ठीक है, customs, by the people. According to Ibn Battuta Indian city were densely populated. तो ibn battuta ने कहा, ठीक है, जब ibn battuta ने ची-, चीजों को ऑब्जर्व किया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रह करके चीजों को बारीकी से देखा, वहां रह करके जब चीजों को हम प्रैक्टिकली देखते हैं, सारी चीजें अपनी आंखों से देखते हैं, तो वो चीजें ज्यादा हमें कैच करती है, ठीक है।
तो according to Ibn Battuta Indian city were densely populated. तो इब्न बतूता ने कहा कि इंडियन सिटी जो है बहुत ज्यादा पॉपुलेटेड है, ठीक है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, मतलब जनसंख्या बहुत ज्यादा है। तो population pollute, uh, populated and the prosperous but, ठीक है, अब इंडियन सिटी, ठीक है, पॉपुलेटेड तो है, जनसंख्या में बहुत ज्यादा है, लेकिन साथ साथ में प्रोस्पेरियस भी तो है, धनी भी तो है, पैसा वगैरह भी बहुत है इंडिया के पास में, ठीक है। But were were disrupted when there were invasion and the wars, ठीक है। लेकिन देखो पहले ना इंडिया को सोने की चिड़िया कहा जाता था, जैसे कि आप भी पता है, आपको भी पता है कि भारत को सोने की चिड़िया क्यों कहा जाता था, क्योंकि इसकी अपार धन, धन संपदा, नेचुरल रिसोर्सेज काफी थे, मतलब हर तरीके से इसमें बहुत ही खुशहाली खुशहाली थी, हर तरीके की एक पॉजिटिव थिंग लेकर चल सकते हो कि इसको इसलिए सोने की चिड़िया कहा जाता है कि इसके पास सोना बहुत ना बहुत था, इसलिए नहीं, हर चीज की बहुत ज्यादा कह सकते हो ना कि भरमार थी, इसलिए हर चीज की अवेलेबिलिटी की वजह से भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। बट लेकिन बाहर के इन्वेजन्स और वार ने इसको धीरे-धीरे खोखला कर दिया। बाहर सेंट्रल एशिया से कोई भी आउटसाइडर आते हैं तो वो राजा अटैक करके दूसरे राजा को हरा देते हैं, फिर खुद रूल करने लगते हैं। तो ये सिलसिला काफी टाइम तक चलता रहा, बहुत टाइम तक चलता रहा कि पहले दिल्ली सल्तनत का रूल चलता है, फिर उसके बाद मुगलों का रूल चलता है, फिर उसके बाद अंग्रेजों का, अ, British East India Company rule करने लगती है। तो धीरे-धीरे इंडिया पर इतने सारे लोगों ने रूल किया जिसकी वजह से अब इसके रिसोर्सेज धीरे-धीरे कम होने लगे, ये पुअर्टी की तरफ बढ़ने लगी। तो इस तरीके से आ, क्या किया इब्न बतूता ने इसको डिफाइन किया है। सो ही डिस्क्राइब, उसने क्या कहा, स्पेशली दिल्ली के बारे में बताया गया है कि दिल्ली सबसे इंडिया की सबसे बड़ी सिटी है with the great population and the largest in India. सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो दिल्ली में है और इंडिया की सबसे बड़ी सिटी कौन सी है, दिल्ली। उसके बाद Daulatabad in Maharashtra was also equal in the size of Delhi with the Delhi. उसके बाद महाराष्ट्र में जो एक, अ, जगह है जिसका नाम है दौलताबाद, ठीक है, सिटी है दौलताबाद। फिर वहां पर क्या होता है कि, अ, दौलताबाद को दिल्ली से कंपेयर किया गया कि जितना बड़ा दिल्ली है, जितनी पॉपुलेशन दिल्ली की है, उतना ही बड़ा दौलताबाद है, उतनी ही पॉपुलेशन दौलताबाद में भी है। तो दिल्ली को दौलताबाद, महाराष्ट्र वाले दौलताबाद से कंपेयर किया गया है। किसने किया, इब्न बतूता ने, ठीक है। तो Ibn Battuta travel to China, right. तो इब्न बतूता जब, अ, जो है वो चाइना पहुंचता है, Ibn Battuta's account was compared with that of Marco Polo. अभी मैंने क्या कहा था, मार्को पोलो ही, अ, जो है सबसे पहला ट्रैवलर ऐसा था जो कि इंडिया के बाद चाइना विजिट करता है। Who visited China and India from his, uh, home country Venice. तो ये जो मार्को पोलो था ये कहाँ का था बच्चे, ये वेनिस का था। और वेनिस कहाँ पर है, इटली में, ठीक है। वेनिस कहाँ पर है, इटली में। क्लियर।
ठीक है, in the late nineteen century. और फिर क्या होता है कि लेट नाइनटीन सेंचुरी में ये वापस, अ, जो है home country Venice in the late nineteen century. तो ये लेट नाइनटीन सेंचुरी में ये, अ, जो है चाइना से, अ, इंडिया से चाइना, मतलब चाइना और इंडिया को दोनों को विजिट करता है। और ये वेनिस का था। वन मार्क का क्वेश्चन आपका कहाँ से आता है कि ये मार्को पोलो कहाँ का यात्री था, कहाँ का ट्रेवलर था, तो ये वेनिस इटली का ट्रेवलर था, जो कि who visited China and India from his home, मतलब उसकी होम कंट्री कौन सी थी, उसकी होम कंट्री थी इटली, ठीक है, इटली के वेनिस सिटी का रहने वाला था। तो ये कब आता है India, India in the late nineteen century में। क्लियर है? Next, Ibn Battuta and excitement of the unfamiliar. Ibn Battuta को कुछ ऐसी चीजें पता चलती है जो कि उसने अदर कंट्रीज में नहीं देखी और इंडिया में आकर उसको देखने को मिली, तो उसको बहुत ही सरप्राइजिंग, अ, लगी सारी चीजें, ठीक है, बहुत ही सरप्राइज होता है इन चीजों को देख करके। इब्न बतूता रिच डाली, तो कब पहुँचता है ये? फोर्टीन्थ सेंचुरी में। फोर्टीन सेंचुरी का मतलब अभी बताया था मैंने थर्टीन थर्टी थ्री में, ठीक है, थर्टीन थर्टी थ्री में। इसे वन प्लस कर देंगे तो सेंचुरी बन जाती है ये, ये याद रखना। जब किसी को किसी सेंचुरी में अगर आपको कन्वर्ट करना है तो सन में जो ईयर दिया होता है उसकी आगे की डिजिट में वन प्लस कर देते हैं, तो क्या होता है उसमें, आ, जो है फोर्टीन सेंचुरी वो सेंचुरी में काउंट हो जाती है। From China to east to north west, North Africa and Europe in the west, he visited sacred shrine. तो उसने काफी जगहों पर, ठीक है, आपकी क्लास है, आपकी क्लास है, He visited sacred, uh, shrine, spent, uh, time with the learn, with the learn and man and ruler. अब वो जहाँ पर जितना भी उसने टाइम स्पेंड किया तो उसमें क्या देखता है कि मैन और रूलर के साथ में जितना भी उसने टाइम स्पेंड किया तो एक अच्छा एक्सपीरियंस लिया, right. He enjoyed the cosmopolitan, cosmopolitan culture क्या होता है जिसमें अलग-अलग तरह तरह के, अ, कस्टम्स को फॉलो किया जाता है, right. So as people spoke Arabic, अब उसने एक यहाँ इंडिया आकर के ऐसी चीज देखी कि लोग इकट्ठे तो रह रहे हैं लेकिन लोग डिफरेंट डिफरेंट है, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर है, डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, डिफरेंट डिफरेंट सब कुछ है, ठीक है, तो भांति भांति के लोग रहते हैं। तो इंडिया में आकर उसने ये चीज ऑब्जर्व करी, क्लियर। तो cosmopolitan culture as the people spoke Arabic, Persian, Turkish and other languages, इन इन भाषाओं के लोग वहाँ पर रहते थे। They shared ideas, information and the anecdotes. अब वो अपने आइडियाज को शेयर करते हैं, ठीक है, आइडियाज को, इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, ठीक है, और वो शेयर करने पर उन चीजों का पता चलता है। अब जैसे इब्न बतूता जब इंडिया आया तो जो अरेबिक लोग थे, जो अरेबिक भाषा बोलते थे, तो उन्होंने अपने आइडियाज को शेयर किया, इब्न बतूता को पता चला। इसी तरह से बहुत सारी लैंग्वेज को पहले ही जानता था, तो जिस जिस लैंग्वेज वो चीजों को समझ सकता था उसने कनेक्ट किया उन चीजों को, एक्सपीरियंस किया, जाना उसके बारे में। तो ये चीजें इंडिया आकर के इब्न बतूता को पता चलती हैं।
Ibn Battuta was about Delhi. Ibn Battuta ने दिल्ली के बारे में क्या कहा कि according to Ibn Battuta the city of Delhi covers a wide area and had a large population. कि इंडिया में दिल्ली एक ऐसी सिटी है, इतनी बड़ी सिटी है जिसमें कि बहुत ज्यादा पॉपुलेशन रहती है, ठीक है, और पॉपुलेशन ज्यादा होने की वजह से वहां पर, ठीक है, लोगों के घर वगैरह होते थे बहुत ही कंजस्टेड होते थे, क्योंकि पॉपुलेशन जहां होगी रिसोर्सेज कम होंगे, ठीक है, लोगों को जमीन जो होती वो बहुत बहुत बड़ी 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 नहीं मिलेगी, तो लोग छोटे छोटे मकानों में रहते थे, छोटे छोटे घरों में रहते थे, ठीक है। तो there were there were house inside the night sentry and gate the keepers, ठीक है। अब वहां पर जैसे आपने भी देखा होगा कि हमारी जो स्ट्रीट होती है, मेन स्ट्रीट होती है, वहां पर ना एक एंट्रेंस गेट पर एक बड़ा सा बोर्ड लग, लगा दिया जाता है कि ये हमारी स्ट्रीट का नाम है और यहाँ से हमारी स्ट्रीट स्टार्ट होती है। तो ऐसे छोटे छोटे गेट्स बना दिए गए थे, लेकिन सबसे बड़ा जो गेट था दिल्ली में एंटर करने का, ठीक है, दिल्ली में जो सबसे बड़ा गेट था उसको क्या बोला जाता है, बुडौन दरवाजा कहा जाता है उसको, ठीक है, उसको क्या कहा जाता है, बुलंद दरवाजा मत कर देना। बुलंद दरवाजा तो अकबर ने गुजरात की जीत जब हासिल करी थी तब बनवाया था, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा दरवाजा जो कि दिल्ली में था वो बुडौन दरवाजा था, ठीक है। There are many gates called the Darwaza and the Budaun Darwaza was the greatest among them. Clear? और इस तरीके से ना हर गेट पर मतलब कि इस तरीके गेट होते थे और गेट पर ना एक चौकीदार होता था। आजकल तो सीसीटीवी कैमरास लगे हैं तो सारी फुटेज जो है उसमें जो है वो कैप्चर हो जाती हैं, लेकिन पहले चौकीदार वगैरह होते थे, वॉचमैन होते थे जो सारी चीजों को ऑब्जर्व करते थे, कौन आया कौन गया किसने क्या किया, तो ये सारी इंफॉर्मेशन रखता था, ठीक है। चलिए, Ibn Battuta views about the about Daulatabad. अब दिल्ली के बारे में इब्न बतूता जिक्र करता है किसका, बात करते हैं या एक तरह से डिस्क्रिप्शन देते हैं किसकी, दौलताबाद के, सॉरी दौलताबाद महाराष्ट्र की, ठीक है। तो according to Ibn Battuta there was a market place. Ibn Battuta ने कहा कि महाराष्ट्र के दौलताबाद में एक मार्केट प्लेस था, ठीक है। हर जगह एक मार्केट होती है ना, सदर मार्केट होती है, जैसे दिल्ली की सदर मार्केट हो गई, आपके जो भी आपका एरिया जहां पर रहते हो वहां पर भी एक बहुत बड़ी मार्केट होगी। ऐसे इब्न बतूता ने बताया कि महाराष्ट्र के दौलताबाद में एक मार्केट प्लेस हुआ करता था। उस मार्केट प्लेस मार्केट प्लेस जहां पर मेल और फीमेल सिंगर बैठकर गाना गाया करते थे, उसको, उस मार्केट प्लेस को क्या कहा जाता है, ताराबाद। फिर से सुनो, There was a market place for male and female singers in Daulatabad which was known as Tarababad, जहां पर मेल और फीमेल सिंगर बैठकर गाना गाया करते थे, मार्केट प्लेस था वो, और इसको क्या कहा जाता है, Tarababad. Clear? In the middle of the uh, market place there was a large large domed building as the Cupola, right, cupola which was carpeted. अच्छा ये देखना, in the middle of the market, अब ये तो मार्केट का नाम है, ठीक है, अब ये मार्केट बन गई, ठीक है, ये मार्केट है। इस मार्केट के बीचों बीच ना एक ऐसी जगह बनाई गई थी, एक ऐसा प्लेस बनाया गया था जिसको कुपोला कहा जाता था। ये कुपोला क्या होता है? कुपोला होता है जहां पर मेल और फीमेल सिंगर बैठकर गाना गाया करते थे। ये तो मार्केट हो गया, ठीक है, मार्केट हो गया, और ये उस मार्केट के बीचों बीच ये प्लेस बनाया गया था जहां पर ये फीमेल सिंगर और ये जो मेल सिंगर बैठकर गाना गाया करते थे। लोग इनको दूर दूर से सुनने के लिए आते थे क्योंकि वो मार्केट था, ठीक है। अब मार्केट तो ऐसे ऐसा सोशल एक्टिविटी का एक, एक जरिया बन जाता है ना कि जहां पर लोग बहुत ज्यादा सोशल हो जाते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं, बात करते हैं, अपने आइडियाज को, अपनी इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं। तो ये सोशल जो है वो यहाँ पर एक्टिविटीज ज्यादा होती है, इसीलिए इन लोगों इसको सुनने के लिए, सिंगर्स को सुनने के लिए लोग दूर दूर से आया करते थे। इस प्लेस को बहुत ही सुंदर सुंदर कारपेट से सजाया जा, सजाया जाता था, लाइटनिंग वगैरह से चमाचम करके बहुत अच्छे तरीके से इसको डेकोरेट किया जाता था, ठीक है। There were the chief of the musician, इनका एक चीफ होता था, ठीक है। अब जो म्यूजिक कंपोजर होता है जो इस तरीके से इस, इनको गाइड करता है कि तुम्हें लय ऊपर लेनी है, तुम्हें तान नीचे लेनी है, ये वो करके उनको गाइड करता था ना, एक म्यूजिक, एक म्यूजिशियन था, ठीक है। आ, तो here the chief of the musician took place his every Thursday after that. तो वो क्या करता था, मेल फीमेल जो भी सिंगर होते थे और जो भी उनके साथ गाने बजाने वाले होते थे, तो उनकी एक मीटिंग लिया करता था, ठीक है। कब? डान, डान किसको कहते हैं? मॉर्निंग को, और डस्क किसको कहते हैं? इवनिंग को। ये याद होगा ना आपका, सूर्यास्त होता है और सूर्य उदय होता है, राइट। तो सूर्य उदय जो सुबह चार बजे का टाइम होता है ना, तीन साढ़े तीन चार बजे का टाइम होता है, चार पांच बजे का, तो उसको डान बोला जाता है, ठीक है, भोर का समय जिसको बोलते हैं। तो मॉर्निंग के टाइम होता है prayer with his the servant and slaves, ठीक है। तो वो मीटिंग किया करता था, लेकिन मीटिंग वो अपने प्रेयर वगैरह के बाद ही सर्वेंट से मिलता था, सिंगर से मिलता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं कि Ibn Battuta views about economic agriculture and the trade, clear. तो हम बात करते हैं अब कि इब्न बतूता ने किस तरह से इंडियन इकोनॉमी, एग्रीकल्चर और ट्रेड के बारे में बताया। According to Ibn Battuta the bazaar were important place economic transition. बिल्कुल सही बात है भाई, मार्केट एक ऐसी जगह है, बाजार एक ऐसी जगह है जहां पर सोशल एक्टिविटीज के साथ साथ में ट्रेडिंग एक्टिविटीज भी होगी। लोग सेल परचेज करेंगे अपने प्रोडक्ट को, ठीक है, किसी को सेल करना होता है, किसी को परचेज करना होता है, तो ये सारी चीजें कहां पर होती है? मार्केट में होती है। तो बाजार एक ऐसी जगह पर थी जो कि किसी भी एरिया की इकोनॉमी को डेवलप करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन वहां वहीं पर ही सेल परचेजिंग का काम होता था, as well as hub of the social and the cultural activities, ठीक है। तो यहाँ पर सोशल एक्टिविटीज, जब लोग आपस में एक दूसरे से मिलेंगे, सोशल होंगे, अपनी इंफॉर्मेशन, अपने आइडियाज को ट्रांसफर करेंगे एक दूसरे के साथ, सोशली भी हो जाएगा, ठीक है, सोशल एक्टिविटीज होंगी। साथ साथ में इसमें कल्चरल एक्टिविटीज, अब जैसे आ, कोई फेस्टिवल आता है, होली दिवाली त्योहार आता है, ठीक है, फेस्टिवल्स आते हैं, तो लोग अब जैसे होली आ गई तो होली में क्या करेंगे, लोग एक दूसरे को रंग लगाएंगे, तो इस तरह की ना कल्चरल एक्टिविटीज भी होती थी। कोई भी मान लीजिए नवरात्रे आ रहे हैं तो नवरात्रों में भी मार्केट को बहुत सुंदर सुंदर सजाया जाता है, उसी टाइप की चीजें, नवरात्रों के टाइप की चीजें ही वहां पर रखी जाती हैं ताकि लोग उनको सेल, वो परचेज कर सकें। तो इस तरह की सोशल और कल्चरल एक्टिविटीज बाजार में होती थी। ये सारा बताया किसने, ibn battuta ने, किसके बारे में, इंडिया के बारे में, ठीक है। Now Ibn Battuta found Indian agriculture very productive. Ibn Battuta ने बताया कि यार इंडिया में एग्रीकल्चर बहुत अच्छी होती है, इतनी अच्छी होती है कि इसी प्रोडक्शन की वजह से वहां का जो रूलर है, वहां की जो गवर्नमेंट है, वो उनके पास बहुत बहुत पैसा है, ठीक है। तो Ibn Battuta found Indian agriculture very productive because of the fertility of the soil. क्यों? क्योंकि इंडिया की जो सॉइल है बहुत ज्यादा फर्टाइल है और फर्टाइल सॉइल जितनी फर्टाइल होगी एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन उतना ही अच्छा होगा। This fertility allow the farmer to cultivate the two crops, और इसी वजह से एक, एक साल में दो क्रॉपिंग की जाती थी, एक सेम ईयर में टू क्रॉपिंग की जाती थी कि मान लीजिए एक खेत है, ठीक है, पूरी फील्ड है और सेम ईयर में दो तरह की खेती यहाँ पर की जाती थी, क्रॉपिंग की जाती थी, ठीक है। अब जहां पर एक तरफ अगर मान लो उसने वीट ग्रो किया है तो दूसरी तरफ वो किसी, किसी और चीज की ग्रोइंग कर लेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल स्पिनिच हो गया, कोई पालक हो गया, गाजर मूली हो गया, इस तरीके से ना दूसरी भी वो चीजें यहाँ पर कर सकता था। तो एक साल में दो, या फिर हो सकता है कि यहाँ पर गेहूं है तो इधर जो है वो आ, वो वीट हो गया या फिर बार्ले हो गया, तो दो वीट और बार्ले दोनों की खेती एक, एक, एक ही सेम ईयर में की जा रही है क्योंकि सॉइल की फर्टिलिटी बहुत ज्यादा अच्छी थी, ठीक है। The Indian manufacturers were in the great demand in the both West Asia. अब इंडियन मैन्युफैक्चरिंग की जो डिमांड थी वो वेस्ट एशिया में भी, ठीक है, वेस्ट एशिया में भी और साउथ ईस्ट एशिया में भी बहुत डिमांडिंग थी। जैसे अगर मैं बात करूं किसके, इंडिया के कॉटन की, तो इंडिया का कॉटन दूर दूर तक फेमस था। यहाँ तक कि इंग्लैंड की क्वीन भी इंडिया के कॉटन से बने कपड़े ही जो है वो प्रेफर किया करती थी कि मुझे इंडिया का कॉटन की क्वालिटी बहुत अच्छी लगती है, और वाकई में थी भी, ठीक है। अब यहाँ पर Indian manufacturers were great demand in the both West Asia में, ठीक है, एशिया के ये जो एशिया है इसके वेस्टर्न साइड में, यहाँ पर इस वाले एरिया में वेस्टर्न साइड में, and the South East Asia, और इसके साउथ ईस्ट एशिया में, यानी कि यहाँ पर ये दोनों ही जगह पर बहुत डिमांडिंग थी किसकी, इंडियन मैन्युफैक्चरर्स की, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि Ibn Battuta description about the Indian postal system. Ibn Battuta को यहाँ पर एक और चीज ऐसी जो कि उसने कहीं नहीं देखी थी, सिर्फ इंडिया आकर देखी, वो था इंडिया का पोस्टल सिस्टम, ठीक है। अब ये पोस्टल सिस्टम क्या होता है? पोस्टल सिस्टम होता है कि Ibn Battuta surprise by the efficient postal system in India. The postal system not only allow the merchants. Postal system क्या होता है? लेटर्स वगैरह, टेलीग्राम वगैरह होते थे पहले के टाइम में जो चलते थे कि चिट्ठी लिखी और उसको लेटर बॉक्स में डाल दिया, है ना। अब वो दो तीन दिन बाद हमारे रिश्तेदारों को मिल जाती थी। यही काम होता था। ना सिर्फ हम उसको लेटर्स, टेलीग्राम्स के पर्पज से उसको यूज करते थे, बल्कि छोटे छोटे मनी ऑर्डर्स भी कर देते थे। हल्का फुल्का कोई भी अगर मान लो कि अगर हम बात करें अपनी दादी ग्रैंड पेरेंट्स की, तो ग्रैंड पेरेंट्स क्या कहते थे, अगर मैं बात करूं दादी की तो हमारी दादी बताती थी जैसे कि राखी जो होती है ना उसको लिफाफे में डाल करके और उसको पोस्ट कर दिया करते थे कि भाई जा करके मतलब ये मेरे घर तक पहुंच जाए, मेरे भैया तक पहुंच जाए, तो वहां पर अपना एड्रेस एड्रेस डाला तो वो राखी जो है वहां तक पहुंच जाती थी। ऐसा ही होता था ना, शायद आपने भी सुना होगा, नहीं सुना हो तो अपने पेरेंट्स से जरूर सुनिएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता था कि merchant send the information and remit the credit. तो छोटे मोटे छोटे uh, जो है मनी ऑर्डर्स भी कर दिया करते थे across the long distance, but also dispatch the goods required a short notice, ठीक है। तो जो काम 50 डेज में पैदल चलकर होता था या पहले बुल्लक कार्ट से उनमें बहुत टाइम लग जाता था एक जगह से दूसरी जगह पर जाने में, ठीक है, इंफॉर्मेशन पहुंचानी होती थी तो फिजिकली कोई भी पर्सन जाया करता था, तो एक तो उसकी मेहनत भी लगती थी, उसका टाइम खराब हुआ वो अलग, उसकी मेहनत लगी वो अलग, आने जाने में टाइम वेस्ट हुआ वो अलग, ठीक है, पैसे भी लगे वो भी अलग, ठीक है। अब पोस्टल सिस्टम से क्या हुआ कि पोस्टल सिस्टम में जो काम 50 डेज में होता था अब वही काम ओनली 5 डेज में होने लगा, ठीक है। अब जैसे देखो, it took 50 days to reach Delhi from Sindh. Sindh से अगर दिल्ली आना होता था तो उसमें 50 डेज लगते थे, ठीक है, but it took just 5 days, लेकिन पोस्टल सिस्टम से वही काम 5 दिन में हो जाता था। है ना सरप्राइजिंग बात। लेकिन ये 5 दिन में कैसे हो जाएगा अब देखना, ठीक है। अब मान लो कोई भी लेटर है, ठीक है, अब किसी ने कोई लेटर लिखा, ठीक है, अब वो लेटर इस लेटर बॉक्स में डाल दिया, ठीक है, इस लेटर बॉक्स में डाल दिया, क्या करेगा, कोई भी आएगा उधर, ठीक है, कोई भी पोस्टमैन आएगा, इससे लेटर निकालेगा, ठीक है। अब वो क्या करेगा, दूसरा आगे जाकर के वो जो लेटर, दूसरा लेटर बॉक्स बना हुआ है, ठीक है, दूसरा जो पो, जो पोस्ट ऑफिस बना हुआ है, यहाँ के लेटर को यहाँ तक पहुंचा देगा, फिर यहाँ के लेटर को यहाँ तक पहुंचा देगा। तो इस तरीके से किसी भी पर्सन को फिजिकली जो है यहाँ से उधर तक नहीं जाना पड़ा। क्लियर है? अभी मैं आगे समझाऊँगी, ठीक है। तो there are two postal system was, there Indian postal system was of two types. ये दो तरह के बताए गए हैं। इंडियन पोस्टल सिस्टम को ibn battuta ने टू टाइप्स के बताए हैं, कौन कौन से, जिसमें एक का नाम था हॉर्स पोस्ट और दूसरे का नाम था फुट पोस्ट। हॉर्स पोस्ट क्या होता है, ध्यान से देखना बच्चे, यहाँ पर बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। हॉर्स पोस्ट क्या होता है, वाज कॉल्ड द उलुग, इसको उलुग कहा जाता था, which was run by the royal horses station at a distance of every 4 miles. देखो इस, इसका क्या मतलब है, ये हॉर्स पोस्ट का मतलब है, हॉर्स को तो समझ गए हो ना, घोड़ा जिसको बोलते हैं, तो कोई भी इंफॉर्मेशन होती थी वो घुड़सवार वगैरह को देते थे, जिससे कि वो चीजें काम जल्दी हो जाती थी। तो अब ये हॉर्स पोस्ट जो होता था वो क्या होता था कि Station at a distance of every four miles. अब इनका यहाँ से यहाँ से चल करके और ये फोर माइल्स तक चल गया, यहाँ पर आ गया। ये कितना है, ये है फोर माइल्स, ठीक है, ये है फोर माइल्स। तो कोई भी अगर हॉर्स राइडर यहाँ से चला है, उसने चार मील कवर कर लिया, वो दूसरे इस वाले स्टेशन पे पहुँच गया, फिर वो चार मील कवर करेगा, फिर यहाँ पे स्टेशन पे पहुँच गया, यानी कि फोर फोर माइल्स करके, फोर फोर माइल्स करके इनके स्टेशन बने हुए थे। तो एक घुड़सवार जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी लेटर था, जो भी फरमान था, कुछ भी था, तो वो यहाँ पर आकर के बस यहाँ तक चलता था, यहाँ पर कोई और उसको मिल जाता था, कोई और हॉर्स राइडर इसको मिल जाता था। फिर उसके बाद वो यहाँ तक, यहाँ से इसको जो भी इंफॉर्मेशन होती थी, जो भी काम होता था, यहाँ तक इसको हैंड ओवर कर देता था। फिर इसके बाद ये फिर से चार मील चलता, फिर ये क्या करता, यहाँ पर स्टेशन होता था, फिर इसको कर देता था, फिर आगे चलकर यहाँ पर स्टेशन होता था, उसको दे देता था। तो इस तरीके से क्या होता था कि लोग, लोगों को, एक पर्टिकुलर पर्सन को यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो टाइम लगता था, अब वो टाइम बच गया, ठीक है, टाइम बच गया ना। इसके बाद क्या होगा कि देखो इस, इस पर्टिकुलर पर्सन ने यहाँ से यहीं तक की तो डिस्टेंस कवर किया ना, और जब यो यहाँ पहुँच गया तो इस, इस वाले जो भी, जो भी था आपका पोस्टमास्टर था या फिर आपका हॉर्स राइडर था, तो वो यहाँ से यहाँ जाएगा, वो यहाँ से यहाँ क्यों जाएगा जबकि बीच में एक स्टेशन है और उसी स्टेशन पर जो भी इसकी इंफॉर्मेशन थी वो यहाँ वाले हॉर्स राइडर को दे दी, और फिर ये क्या जाता है, यहाँ पर जाता है। तो इस तरीके से अगर उसको दिल्ली से सिंध या सिंध से दिल्ली पहुँचना होता था तो इस तरीके से वो माइल्स में कन्वर्ट होकर और चीजें उस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाती थी, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, फुट पोस्ट की। Another was foot post called दावा, ठीक है। अब दूसरे फुट पोस्ट को क्या कहा जाता था, इसको हॉर्स पोस्ट को उल्लू कहा जाता था और फुट पोस्ट को क्या कहा जाता था, दवा कहा जाता था, which had the three station per mile. लेकिन इसमें बताया गया है क्योंकि फुट पोस्ट था बच्चे, पैदल वाला सिस्टम था, ठीक है। अब जैसे अभी मैं बताती हूँ, समझाती हूँ कि इसमें क्या हो गया कि which had the three station per mile, इसमें तो चार माइल चले और इसने क्या किया, इसमें पर माइल क्या करेगा, यहां पर मैं बताती हूँ, ये क्या करेगा, यहाँ से चला एक माइल इसने कवर किया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, ये क्या है, ये एक ही माइल है, ठीक है, वन माइल, क्लियर, पर माइल। तो इसमें पर माइल थ्री स्टेशन बने हुए थे, वन हो गया, टू हो गया और ये थ्री हो गया। यानी कि कोई पर्सन पैदल चलने वाला यात्री जो भी होगा, जो इंफॉर्मेशन देने के लिए गया, वो यहाँ से यहाँ तक गया, फिर यहाँ से दूसरा आदमी गया यहाँ तक, क्लियर। तो इसमें तो क्योंकि इसके पास हॉर्स था, इसको तो थकान क्यों होगी, इसलिए इसको चार मील दिए गए। लेकिन यहाँ पर क्या था कि कोई पैदल चलने वाला, उसको थकान ज्यादा होगी, इसकी मेहनत ज्यादा लगेगी, ठीक है, पसीना ज्यादा बहेगा, ठीक है। अब ये क्या करेगा, यहाँ से आकर के और थोड़ा सा चलेगा ये आगे चल करके इसको एक पर्सन मिलेगा, जिससे कि सारी इंफॉर्मेशन जो भी लेटर चिट्ठी पत्री होगी, जो कुछ भी होगा, फरमान होगा, एक्सवाइजेड कुछ भी होगा, मनी ऑर्डर होगा, वो क्या करेगा, इसको यहाँ से यहाँ तक दे देगा, ठीक है। फिर ये पर्सन यहाँ से उठ करके इसके पास जाएगा, वो यहाँ दे देगा। फिर, फिर क्या है, एक माइल में जितने भी यहाँ पर थी स्टेशन बने हुए थे, फिर यहाँ पर आएगा, इसको दे देगा, ये यहाँ पर आएगा, इसको दे देगा। भाई पोस्ट ऑफिस का यही तो काम होता है ना, जैसे आपने पोस्टमैन को देखा होगा, पोस्टमैन एक जगह से लेटर्स लेता है, एक पोस्ट बॉक्स से लेटर निकाल करके, और दूसरा जब तक नहीं आता है तब तक वो वहाँ जाकर के सारे पोस्ट, जितने भी पोस्ट हैं वो जाकर दूसरे वाले को दे देगा, भाई मेरा काम मेरी तरफ से खत्म हो गया, अब तुम जानो तुम्हारा काम। अब वो क्या करेगा, दूसरे वाला, दूसरे वाले तीसरे के पास जब तक वो नहीं पहुंच जाता है वो सारी चीजें वो तीसरे तक पहुंचा देगा। इसका एक एग्जाम्पल देते हैं, जैसे रिले रेस है, ठीक है, आपके स्कूल में रिले रेस हुई होगी, ठीक है। अब वो रिले रेस क्या होती है कि जैसे मान लीजिए आपको बहुत बड़ा एक, एक रेस जीतनी है आपको, तो रिले रेस में क्या होता है कि यहाँ पर जगह जगह बच्चों को स्टैंड कर दिया जाता है, खड़ा कर दिया जाता है, ठीक है। उसको कोई भी कोई चीज होती है, कोई भी ग्रिल होता है, कोई मशाल वगैरह होती है, एक्सवाइजेड कुछ भी होता है, तो क्या करेगा, यहाँ से इसने स्टार्ट किया, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट किया तो ये यहाँ तक भागा, यहाँ तक इसने उसको वो, वो चीज हैंड ओवर कर दी। फिर ये जल्दी से यहाँ भागेगा, यहाँ उसको हैंड ओवर कर देगा, ये यहाँ भागेगा, ये यहाँ, तो उस पर्टिकुलर ये वाला जो पर्सन था उसको इतना तो चक्कर नहीं लगाना पड़ा ना, थकान नहीं हुई ना। ऐसे ही था पोस्टल सिस्टम। समझ में आ गया? हॉर्स पोस्ट समझ में आ गया, फुट पोस्ट समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताना, बहुत अच्छे से समझा दिया आपको, ठीक है। तो ये था हमारा आज का पूरा ibn battuta और उसकी रहला में किस तरह से उन्होंने चीजों को मेंशन किया है, वो सारी चीजें हमने देख ली है, ठीक है। और अगर आप भी अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, ठीक है, अब देखो जैसे मैंने ये बताया, अब ये सारी चीजें आप देख रहे हो ना कि कितने अच्छी तरीके से बताई गई हैं, ठीक है। और जब आपकी एक बार कंसेप्ट पर अगर, अगर आपकी पकड़ बन गई, ठीक है, तो चाहे वो आपका सीयूईटी है, चाहे वो आपका बोर्ड एग्जाम है, कोई मतलब ही नहीं कि कोई आपके मार्क्स काट दे, ठीक है ना। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने बोर्ड एग्जाम पर फोकस करना है, ठीक है। अब बोर्ड एग्जाम में 70% जो है वो आपका जो भी आपके सीबीएसई से हैं, ठीक है, सीबीएसई एनसीईआरटी को फॉलो कर रहे हैं, तो इसमें 70% तो आपका सिलेबस यहीं कवर हो जाएगा जो सीबीएसई बोर्ड को टारगेट कर रहे हैं, और उसमें एनसीईआरटी फॉलो होती है, इसलिए 70% तो काम इनका यहीं हो गया बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। बचा कितना, 30%, और 30% काम हो जाएगा हमारा बाद में जब हम सीयूईटी का एग्जाम देंगे। तो अगर आप बोर्ड एग्जाम में 80 आउट ऑफ 80 लेना चाहते हैं और अगर ये सोचकर बैठे हैं कि हम अपने बोर्ड एग्जाम में टॉप करें, लेकिन कैसे करें, तो आज ही ज्वाइन करो अपने इस स्पार्क बैच को, जो कि स्पेशल class 12 के बच्चों के लिए बनाया गया है। इसमें मैक्सिमम जो है डिस्काउंट पाने के लिए आप कूपन कोड यूज कर सकते हैं Y489, ठीक है। तो इसको कोड को लगा करके आपको ये कोर्स मैक्सिमम जो है वो डिस्काउंट पर मिल जाएगा। अब इसको कैसे परचेज करना है, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है, क्योंकि ये आने वाले टाइम में आपको बहुत हेल्प करने वाला है चैनल, ठीक है। जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे कि आपको आज का सेशन कैसा लगा। कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। शेयर करना, ज्यादा ज्यादा बच्चों तक इसको पहुंचाना है और लाइक करना है, ठीक है। आप इसको परचेज कैसे करना है यहाँ पर देखना जरा, ठीक है। आप क्या करेंगे, ADDA247 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। अगर नहीं भी किया है तो आप डायरेक्ट गूगल पर जाकर भी ADDA247 टाइप करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आएगा, ठीक है, वहां पर क्लिक करेंगे और इसके बाद ऑल कोर्सेज पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देख रहे हो ना स्कूल के ट्वेल्व, ठीक है, यहाँ पर जस्ट क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर पूछेगा क्लास इलेवेंथ के हो, टेंथ के हो या फिर ट्वेल्थ के। मैं ट्वेल्थ का हूं तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। अब देखो ये आ गया आपका स्पार्क बैच।
आर्ट्स के हो तो आर्ट्स के, साइंस के हो साइंस के, और कॉमर्स के हो तो कॉमर्स के, अपने अपने स्ट्रीम के हिसाब से आप अपना बैच सेलेक्ट कर लेंगे। अब बोलोगे कि मैडम इसमें सबसे खास बात क्या है इस बैच को लेने की, हमें क्या फायदा होगा? फायदा ये होगा कि इसमें आपको 500 प्लस आवर्स की क्लास आपको मिल रही है। देखो बच्चे, जब तक एक सही गाइडेंस, एक कंसेप्ट की अच्छी तरह से क्लियरेंस, अंडरस्टैंडिंग, प्रैक्टिस, ठीक है, बार बार जो आपके डाउट्स होते हैं इसको सबको सॉल्व कराना, ये सारी चीजें हमारे इस स्पार्क बैच में करवाई जा रही हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको ये लगता है कि यार इतने पैसे, इतने थोड़े से पैसे खर्च करके और आप इतना जो है वो इतना तो आप खुद भी कर लोगे, तो बच्चे आप गलत सोच रहे हो। अगर आप खुद करते होते तो आज आप वहां नहीं होते, आज मैं यहाँ नहीं होती, ठीक है ना। कहने का मतलब ये, देखो स्कूल क्यों जाते हो आप? टीचर से पढ़ने के लिए, ठीक है, वरना तो घर पढ़ लेते, है ना। तो अगर आपको बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा ये स्पार्क बैच। इसमें आपको 500 आवर्स की इंटरेक्टिव क्लासेस मिलती हैं, करिकुलम बेस्ड एनसीईआरटी के लेटेस्ट पैटर्न पर आपको जो भी मॉक टेस्ट दिए जाते हैं, प्रैक्टिस सेट दिए जाते हैं, पीवाईक्यूज दिए जाते हैं, ठीक है, लेटेस्ट पैटर्न पर, तो सारी चीजें हम यहाँ पर आपको देने वाले हैं, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस जितनी अच्छी होगी उतना ही अच्छा आप स्कोर करेंगे, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हैं। आपको रिकॉर्डेड वीडियोस, अगर आप कभी ऐसा भी होता है कि कभी आप क्लास मिस कर देते हो या किसी काम से आप नहीं ज्वाइन कर पाते हो, तो वो रिकॉर्डेड वीडियोस आपके पास पूरे 12 महीने तक रहेगी, 12 मंथ तक रहेगी। ये देखिए, ठीक है, 12 मंथ तक रहेगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर बाय now पे क्लिक करना है। बाय now पे क्लिक करके आपको यहाँ पर करना है Y four eight nine coupon code लगाना है, ठीक है। अब इस कूपन कोड से क्या होगा, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा, ठीक है। मैक्सिमम डिस्काउंट कैसे मिलेगा, जब आप कूपन कोड अप्लाई करोगे वाई फोर एट नाइन, ठीक है, वाई फोर एट नाइन। तो आपको क्या करना है, वाई फोर एट नाइन ये कूपन कोड अप्लाई करना है। अब ये देखो, ये कोर्स कितने का रह गया आपका, टू फोर एट नाइन का, ठीक है, टू फोर एट नाइन यानी कि सेवनटीन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल गया है। अब ये देखिए, ये टू फोर एट नाइन जिसमें कि आपको पूरे ट्वेल्व मंथ की वैलिडिटी दी जा रही है ना, यहाँ पर देखिए पूरे ट्वेल्व मंथ की है। अगर आप ऑफलाइन ट्यूशन लगाते हो तो ये सोचकर चलो कि थाउजेंड रुपीज आप दे रहे हो ना, और वो थाउजेंड रुपीज भी आप क्या करते हो कि आधा टाइम तो वैसे निकल जाता है बातचीत करने में, वहां तक पहुंचने में, फिर जो है क्लासेस आपकी स्टार्ट होंगी तो पांच दस मिनट वैसे लग जाएंगे, फिर बाद में खत्म होने के बाद फिर उससे पहले पांच मिनट आपको डिस्कशन में करने के, तो कहने का मतलब आपके पास लिमिटेड टाइम होता है और आपको बहुत सारी नॉलेज लेनी होती है, ठीक है। तो अपना टाइम भी बचाना है आपको, अपने पैसे भी बचाने हैं, टॉप भी करना है, ठीक है, चाहे वो आपका सीयूटी एग्जाम है, क्योंकि सीयूटी एग्जाम तो यार तभी क्लियर होगा ना जब आप अपने बोर्ड एग्जाम के कंसेप्ट को अच्छी तरह से क्लियर कर लेंगे, एनसीईआरटी की बुक को अच्छी तरह से निचोड़ कर पी लेंगे, है ना, अपने दिमाग में सेट कर लेंगे, तभी तो जाकर एनसीईआरटी के सब सारी चीजें जान करके सीयूईटी में अच्छा स्कोर कर पाओगे ना। और ये सारी चीजें हम आपको इस स्पार्क बैच में करवाने वाले हैं। तो अगर आपका भी सपना है सारी चीजें करने का कि आपके पैसे भी बच जाएं, मनी भी सेव हो जाए, आपकी नॉलेज भी बहुत ज्यादा बढ़ जाए और बहुत अच्छी नॉलेज लेकर जाओ, साथ साथ में प्रैक्टिस भी करवाई जाए, तो जितना जल्दी आप एनरोल करोगे उतना जल्दी आपका सिलेबस खत्म होगा। सिलेबस खत्म होने के बाद फिर बढ़ेंगे हम रिवीजन की तरफ, ठीक है। और ये रिवीजन जितनी अच्छी होगी उतना अच्छा स्कोर होगा, और जितना अच्छा स्कोर होगा उतने ही अच्छे स्कोर के हिसाब से आपको मिलेगा आपका ड्रीम कॉलेज, ठीक है, जो कि आपको सीयूईटी एंट्रेंस टेस्ट के बाद ही मिलेगा, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं आप अपना और अपने पेरेंट्स का सपना पूरा कर सकते हैं। देखो रास्ता तो हमने दिखा दिया, अब चलना आपका काम है, आप उस पर चलते हो नहीं चलते हो। अगर आपको लग रहा है कि यार ये तो वेस्ट है, तो बच्चे आप मेरी बात सुनो, class 12 तक आप आ गए हो, ठीक है, इतने से पैसों में अगर तुम रिस्क ले रहे हो ना और ये सोच रहे हो कि यार ये तो फिजूल है, इसमें क्या ही करना है लेकर के, हम खुद कर लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, बाद में जब आपको पता चलेगा कि यार थोड़े से पैसों के लिए हमने जो है वो नॉलेज कहीं थोड़ी सी हमारी जो कमी रह गई है वो नहीं होती अगर हम इस तरह की पूरी नॉलेज लेकर जाते तो, ठीक है ना। आप बहुत समझदार हैं, मुझे पता है, तो जरा ध्यान से सोचिएगा कि कहाँ पर आपको लॉस हो रहा है, कहाँ पर आपको प्रॉफिट हो रहा है। जहां प्रॉफिट है आप उसकी तरफ जाइए, ठीक है, जो रास्ता आपको सही लगता है आप उसकी तरफ जाइए। दुनिया क्या कह रही है मत सुनो, एक टाइम के लिए थोड़े बहरे बन जाओ। आपके लिए क्या अच्छा है, आपके लिए आपको पता है ना कि आपके अंदर कमी कहाँ पर है, उस कमी को दूसरों के बताने के बजाय आप उस कमी को इम्प्रूव कीजिए। अपनी जो भी आपकी कमियां हैं उसको आप डे बाय डे इम्प्रूव कैसे करोगे, जब आप उस चीज में लग जाओगे प्रैक्टिस के थ्रू, जब आप उसकी नॉलेज लेकर जाओगे तो वो चीजें अपने आप इंप्रूव हो जाएंगी, ठीक है ना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.